अब हम लोग exercise 4.5 के question number 5 का solution स्टार्ट करने जा रहे हैं जो के paper point 2 से important भी है तो चलते हैं इसके solution की तरफ तो question number 5 में कहा गया है how many terms are in GP 1 upon 3, 1 upon 12, 1 upon 48 and so on 2 जाते जा रहा है and this इतना बड़ा number तो basically this question के अंदर आपको एक GP की sequence दी गई है और का गया है how many terms तो इसके तरफ कितनी terms होंगी number of terms यानि के terms को किसे प्रतन करते हैं तो भाई इस question के अंदर सिर्फ आपको n मालूप करके देना है तो भाई question की solution की तरफ चलते हैं अपने जो basic idea और concept है वो ही use करेंगे जो कि इस formula sheet पे मैंने लिखे वे भी है तो भाई सबसे पहले यहां पे में जो given दिया है given हमें क्या दिया है given हमें एक series दी गई है one upon three, one upon twelve, one upon forty eight and so on to जाते जा रहा है और फिर क्या लिखा हुआ है one upon one nine six six zero eight ठीक है जी भाई उननिस लाग सिक नहीं कुछ बताता नहीं क्या करें देंगे एक लाग 96608 यह नंबर लिखा भाई क्या बात है यह सीक्वेंस है यह सीक्वेंस एक GP है तो हम इसको इस सेक्वेंस लिखने के बाद साथ में लिख भी देंगे GP यानिक जो सीक्वें है तरह बाई थरी उन ब्राइशन है तो पता है किस तरी कर देंगे दो है तो चलते हैं एन मालूब देना और अपर आंसर देना है तो भाई हमें पता है यह GP है तो GP के अंदर general term का formula क्या होता है TN is equal to A, R N minus 1 होता है तो भाई इस formula के अंदर A अब यहां पर बच्चों के लिए बता रहूं कि जिनको यहां पर थोड़ी सी मुश्किल हुई है तो अपना calculator में सबसे पहले 1 upon क्या लिखा हुआ है तो इसके बाद नीचे क्या लिखा है 1 upon 3 तो 1 upon 3 को आप लिख दें तो पूरी की पूरी की पूरी वैल्यू calculator में डाली इसक पर R की खतम हो गई कहानी अब चलते हैं इसके solution पर तो बाई solution में अच्छा है सबसे पहले चीज यहां पर देख ले एक ही जरूवत R की जरूवत अब N हमें मालूब करना तो TN क्या होगा तो बाई TN हमारे पास यह दिवाद क्यों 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 क्योंकि Last TN को हम Last term भी कहते पर पावर N की वेलू निकाल लो जो कि हमें required है कि इस sequence के अंदर कितनी terms है तो वो निकाल लेंगे तो बाई आ जेंगे तो बाई TN को हम यहाँ पर दाल देंगे कि N मालू करने जारे है N का मतलब जो कि हमें पता ही नहीं है ठीक है बाई क्या बात है अच्छा जी बिटा अब दरह देखे हम यहाँ पर क्या करें कि हमारा solution की तरफ चलें बिटा यहाँ पर सब्सक्राइब करो तो यहाँ पर आपके पास क्या है यह नंबर आजएगा वन उपर क्योंकि यह तो इसको यह का आप पॉर एट जी बिटा अब बेटा मुझे यह वाली बात बताओ अब हम चोटा सा काम कर रहा हूं उसको जरा समझो मैं यहाँ पर क्या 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 गर रहा हूं जरा देखना वह फोर की पावर एट सब्सक्राइब इक यह नंबर जो लिखा यह आ गई ने इस नंबर को इ इस नंबर को मैं इस तरीके से लिख सकता हूं ठीक है ना भई यह अब मैंने क्यों किया अब मैं वो चीज़ समझाने जा रहा हूं अब यह चीज़ तो आपको याद करनी पड़ेगी तो यह चीज़ याद करनी पड़ेगी सीधी सी बात है यह आप इतने mathematical अच्छे हैं तो आपको याद होनी चाहिए कि 655636 जो इकॉल होता है इक तो इस चीज़ को मैंने इस तरीक वोपर कर लिख दिये अब यह वह समझाने चाहरा हूं बेटा इस चीज़ की सुरवत है एन निकालना है तो एन कहाँ पर है इंदर न है तो इसलिए मैंने क्या चीज सेम बना ली और तो power equal कर ली तो यहां पर हमलिखेंगे as we now basis same तो power equal हो जीगी तो now 8 equal to n minus 1 हो जाएगा ठीके के mathematical का rule है कि basis एम में तो powers equal हो जाती है तो n minus 1 equal to 8 हो जाएगा तो यहां से हमने n की value निकाल ली तो यह minus के उधर जाके plus का हो जाएगा equal to n तो इसमें जमा किया तो यह कितना हो गया 9 तो बेटा यहाँ पर आके हमें n मालूम करना था जो के हमारे n हमें required था वो क्या गया 9 तो इसी चीके साथ हम चाहें तो अपना आपको answer भी check करवा देते हैं exercise 4.5 के question number 5 क्या question answer 9 है वो ही हम लोग ने निकाला है तो यह आपका answer मुबारक यहाँ पर आके हमारा question number 5 हो गया complete चलते हैं next question तो अब हम लोग exercise 4.5 के question number 6 का solution start करने जा रहे हैं जो के paper point 2 से important है और यह question है आपका already past paper में आया हुआ हुआ है from old book तो chances है कि यह question again आपका आरे है कोई changes नहीं की गई तो चलते हैं इसके solution की तरफ question number 6 में हमें कहा गया है find 3 consecutive numbers in GP ठीक है जी whose sum is 39 and their product is 729 basically इस question में हमें कहा गया है find करो 3 consecutive terms in GP GP की 3 consecutive terms यानि कि एक साथ बीकिवी 3 terms मालू करो कब जब उन number का sum किया जाए तो वो 39 के equal हो और इनका product इनको यानि कि उन terms को multiply करो तो वो 729 आ जाए ठीक है जी बीटा तो इस condition को यूज करते वे हम यहाँ पर 3 consecutive terms मालू करेंगे GP GP तो चलते हैं इसके solution में तो बाई solution का solution लिखने के पहले सबसे पहले तो जो question में हमें कहा गया वो करते है कि बाई आपको पता है इन जीप के इंतर जनर टर्म का formula यह होता है अगर इस इतफाक से अगर आपको कुछ बोल दे तो फिर आपको पते जनर टर्म को यूज करते हैं यहां से यह formula बन जाते हैं लेकिन फिलार हमें 3 terms कहा गया था हमने GP का जनर टर्म का formula तो उनको यूज करते हुए 3 terms जो जनर पौंती वो ले लिए है 3 consecutive terms ठीक है यहां तक बात होगी बिल्कुल हो गई अब हम यहां पर चाहते हैं according to given question given question question के मताबिक हमें क्या कहा गया है वह कहा गया है कि तो वह किसके equal हो जाएगा 39 के ठीक है जी वेटा तो यह 39 हो गया हो गया जी बिल्कुल हो गया इसको थोड़ा सा arrange कर लेते हैं इसको arrange कर सकते हैं कि इन तीनों के अंदर ए आ रहा है common तो वह common ले ले लेता हूँ थे जी इससे मेरे लिए ही असानी हो जाएगी इसके solution में और इसको मैं कहा दूगा equation number one थे जी फिर इसके बाद में also from question also from question also for given question given condition इसके लावा एक और चीदा में कही कही थी दूसरी चीदा में कही थी इनका जो product होगा वो इसके equal होगा तो a multiply by ar multiply by ar square जानी कि यह तीन consecutive term में multiply किया जाए तो यह equal हो जाएंगे टू तो 729 ठीक है जी पेटा product करें तो यह से equal है multiply करें तो यह इसको है थोड़ा से इसको भी सीधा कर लेते हैं तो इनको multiply करते हैं तो सबसे पहले ए ए ए ए ए तो यह तो यह तीने हो जेंगे आर और यह आर की पावर थी बन जेंगे ऐसा है यह नहीं है अब हम यहां पर क्या करेंगे ज़रा रूट चुर्स एन बोज साइद इसके क्या होगा ? मैं क्या जानी होगी उसम से हमारे लिए उसले होगी है और 6 विसम 극arp चट 현g love दोडिया कि हम फिर्धे पाigraphy का आर जाएगा ? वह स्श्वा है ? इसको पर लिए का सकुन होगरा ? इसको इसको दबाने, आपके पास यह नंबर आजएगा, आपको cube root निकालना है, तो यहाँ पर आपने 3 लिख दिया, और cube root किस number का निकालना है, 729 गा, तो इसको इकल करते हैं, यह कितना जरूरत है, अगर a और r हमें इन दोनों term से पता चल जाए, तो हम easily a consecutive, three consecutive terms निकाल सकते हैं, तो अब जो हम सारा काम करेंगे, वो इन दो equation को solve करके a और r की value मालू कर लें, ताके जब हम इधर put करें, तो हमारे लिए sequence हमारी final required है, तो उसके लिए में यहाँ पर क्या करता हूँ, उसके लिए में यहाँ पर क्या करता हूँ, divide, divided equation 1 and 2, equation 1 and 2 को में divide करता हूँ, ठीक है जी बेटा, तो वह equation 1 मेरे पास यह लिखी हुई, one plus r plus r square equal to 39, फिर divide कर दूँँ है equation 2 से, तो equation 2 में यहाँ पर ar है, equal के बाद वहाँ पर क्या लिखा लिखा है, तो उसको equal के लिखा है, ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, सबसे पहले यह a और यह cancel out हो गया, one plus r plus r square हो जाएगा, ठीक है जी बेटा, फिर इसके बाद आगे और क्या कर सकते हैं, इसके बाद हम आगे upon में क्या लिखा है, और वो यह उनका यह रहने दें, अचाजी, 39 इसको cancel out कर सकते हैं, 39 divided by 9, तो हाँ जी बिल्कुल कर रहा है, 13 upon 3 आजाएगा, अब यह 3 इससे multiply करते हैं, और यह r इससे multiply करें, दो भाई, यह 3 into 1 plus r plus r square, equal to 13 r हो जाएगा, अब इसको पूरे 13 plus 13 r plus 13 r square और minus 13 r equal to 0 आजाएगा, अब यहाँ पर क्या करना है, बेटा यह भी r है और यह भी r है, हम यहाँ पर क्या करेंगे, minus का है तो यह plus और minus का 10 r बज़ेगा, ऐसा है यह नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही है, उसके लावा यह plus का 3 और plus 3 r square जो वो u का यूरा और equal to 0 किया, बेटा यहाँ पर दिखेंगे, क्या बज़ेगी है, quadratic equation बज़े है, तो quadratic equation को middle term formulas हम solve करेंगे, तो middle term break को हम किसरी के से याद कैसे कर सकते हैं, जो last term होती है, इसको first term से multiply करें, 3 3 is the 9, अब इसको ऐसे number से divide करें, कि divide करने के बाद जो answer है उसको, और जिससे divide किया है, उसको plus minus कर से divide करना स्टार्ट करते हैं, अगर नहीं आ रहा हो, तो फिर 2 पे चलेंगे, 3 पे चलेंगे, 4 पे चलेंगे, तो 9 से अगर मैंने 1 को काटना, तो 9 के table में 9 time ही आता है, तो 9 और 1 को मैं ऐसे side पे लेका हूँ और इसको plus minus करूँ कि यहाँ पर मेरा middle term आजए, तो minus और minus करूँ 3R first terms में common आ रहे हैं, 3 यहाँ से common गया, R common गया, तो 9 में से 3 common गया, तो 3 बज गया, और R में से R चला गया, तो R खतम हो जागा, तो R खतम हो जागा, ठीक है ना बेटा, इदर, अब इदर क्या common आ रहा है, इदर कुछ नहीं आ रहा है, तो 1 common यहाँ आपको पता है, minus का sign है तो अंदर की sign हो जेंगे, तो यह minus हो प्लस हो गया, यह plus हो प्लस हो गया, क्यों, क्योंकि सिर्फ माइनस बाइट चला गया है, ठीक है जी, अब ज़रा देखें, अब यहाँ पर दो bracket आ रहे हैं, इन दो bracket को एक बार लिख दें, और बाकी जो चीजे बचिए हम पो दूसरे bracket में लिख दे, इसको बोलते हैं, अब यहाँ पर आप देखें, आईडर और और की condition लगा देखें, क्योंकि आर मैनस 3 एकुल to 0, और 3 आर माइनस 1 एकुल to 0, अब यह दो नों equal to 0 हो जाएंगे, शरी जी बेटा, अब हम इसको solve करेंगे इस page पे, क्योंकि जगा हो चुकी है हमारे पास खतम तो भाई यहां continue करने जा रही है यहां पर देखेगा आर यहां पर माइनस के उदर जा के प्लस का हो जएगा तो यहां पर आपके पास आर की जो वैल्यू है वो के निकल के आजएगी यह वन अपॉन अब यहां पर एक छोटी से हिंट देने जाओंगा उन बचों के लिए जिनको मिडर ट्रम डिफिकल्ट लगती है तो बेटा उनको असानी से तरीक अपतार हूं कि मिडर ट्रम यानिके कॉड़िटी इक्वेशन को अपने कैल्कुलेटर से किस तरीके से सोल्ग कर सकते हो बेट तो देखो जो हमने सोल्ग करके निकाल तो वह में डिर्क क्यालेटर ने हमें दे दिया है ठीक है ना बेटा तो बहुत यहां से आपको में बतार हूं अगर आपको मिडर ट्रम ब्रेक करना नहीं आती तो आप क्याल कर सकते हैं कोई सार कुछ नहीं कहने वाला क्योंकि वहां आप आके शोट ट्रिंग भी बता दीगे किस तरी के से काम होगा लेकिन हम आगे चलते हैं ठीक है जी पेटा तो फिलाहल यह वाली बात आपको पता थी कि हमें जो कोशन का सलूशन करना है यानि consecutive term मालूं करना है उसमें में R और A की value पता चलिए तो हमारी consecutive terms हो जेंगी R प इक्वेशन 2 के अदर पूट कर देते हैं तो बहुँ सबसे पहले दरह देखेगा A, A, R वैसे A, R equal to 9 है यह equation है तो A, R equal to 9 है R की value के लिए R की value 3 निकली है 3 multiple अरो दर जाके divide कर दें तो बहुँ यह 9 को इसे डिवाइट किया तो यह A की value आपके पास क्यान किया आगी जाके multiply हो जाएगा और 1 है 1 को इसे multiply कर तो बात यह की है तो बहुँ 3 को multiply करो 3 इसको तो A की value आपके पास 27 ऐसा है यह नहीं है जी बिल्कुल ऐसा ही है तो अब मेरे बच्चों यह मुझे बताओ A की value आपके पास 3 और R की value आपके पास 3 यहाँ पे और दूसी कंटीशन है य 3 consecutive terms मालुम करो जो के generally यह होती है तो हमने इनको ले लिए आप इदर पूट कर लें और अपना answer देदे तो इसलिए now now for required answer तो A, A, R, A, R square 3 consecutive terms लागी और इसलिके से यहाँ पे भी चलेगा चाहिए तो इसकी यह यह लाइन डाल दे ताके पता चलेए कि यह अलग है और 3 है sorry sorry यहाँ पर 3 की value 3 है फिर A की value आपके पाद 3 है R की value आपके पाद 3 है फिर इसके बाद में A की value यहाँ पर 3 है और इसके पर square इसको solve करें first term 3 3 3 is a 9 फिर इसके बाद में 3 है 3 की power ली तो यह 9 हो जेगा उसके लाब 3 यह 9 और 3 को 70 पर लाग तो 27 तो बेटा एक series जो थी आ यहाँ पर 27 फिर A की value यहाँ पर 27 और R की value यहाँ पर 1 upon 3 फिर आगे चलते हैं A की value यहाँ पर 27 और R की value यहाँ पर 27 और R की value 1 upon 3 और इसको पर है square तो सबसे पहले इसको solve कर ले तो 3 को 27 से cancel out करेंगे तो 9 आजेगा जी बिल्कुल आजेगा first term to 27 second term हमारे पास 9 आ गई अभी इसको solve करते हैं तो भाई जरा देखो 1 का square किया 1 का square किया 1 और 3 का square किया 9 तो 9 इसका 9 9 तिया 27 होता है तो 27 9 और जो 3rd term है वो क्या बनके आगे 3 तो यहाँ से आगे पास यह को GP बनके आ भी सीरी सी बात थी भाई कि जब 2A और 2R निकलके आएंगे तो सीरी सी बात है दो सीक्वेंसी बनेगी अब आप अपनी बुक के पिछे जाए ठीके जाए ठीके पिछे जाए एक्सराइस हमने कौन सी किया 4.5 कि कोशन नंबर 6 को सरण जाम दिया तो यहाँ पर देख लें हमें जो कहा गया था एक यह बनी है और यह बनी है तो दोनों सीक्वेंस हम लोगों ने निकाल ली है तो जो रिक वाइट था यहां पर हैंडिंग बी डालने रिजाट आपको क्या था 3 कंजेक्व टम चाहिए ठीक है न तो बैट तो यह बन सकती है या तो 279 या 3 यह सीक्वेंस बन सकती है तो यही आपका आंसर है तो यहां पर आके हमारा कोशन नबर कौन सा है कोशन नबर सिक्स है वह होता है कंप्लीट जो के बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है चलते हैं नेक्स कोशन की